हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी नेटफ्लिक्स पर लॉक्ड इन नाम की एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म देखकर कंप्लीट की है। डेढ़ घंटे की फिल्म hindi में भी अवेलेबल है एंड ऑनेस्टली मुझे इस फिल्म से ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी, फिर भी मैं कहूँगा कि मज़ा आया भाई मूवी को देखकर। अंत का जो लगभग आधा घंटा रहा होगा, या मैं यूँ कहूँ कि मूवी का जो क्लाइमैक्स है वो बहुत अच्छा है, इंटेंस है, थ्रिलिंग है, टेंशन होती है एंड कहीं ना कहीं मेरी जो धड़कन है वो थोड़ी ऊपर हो रही थी क्योंकि चीज़ें काफ़ी अच्छी हो रही थी एंड ऊपर से अंधेरा है एंड अंधेरे के बाद उस दौरान जो कुछ भी चल रहा था वो इतना अच्छा तो था कि मतलब आपको ज़रा भी पलक झपकाने का भी मौका नहीं देगा, इतना ज़्यादा टाइट था कि क्या ही कहना। हालांकि मूवी में शुरुआत में मैं यूँ कह लूँ कि लगभग एक घंटे तक पचास पचपन मिनट तक तो मुझे ऐसा फील हुआ कि राइटिंग थोड़ी ठंडी है एंड मूवी में जो कुछ भी हो रहा है कहानी के नाम पर वो सब कुछ देखा हुआ सा है एंड चीज़ें काफ़ी कुछ प्रेडिक्टेबल भी हुई उस दौरान में। जैसे कि एक हुडनेट वाला एक सिनेरियो है इस फिल्म में, वो समझ में आ जाता है कि किसने किया होगा, क्यों किया होगा। एंड इवन एक चीज़ तो वो थी नदी में जो तालाब में जो कुछ भी हुआ था वो तो मतलब उनके बताने से पहले ही समझ में आ गया था कि यहाँ पर ऐसा कुछ होने वाला है एंड कौन कर रहा है, इसके पीछे की साजिश क्या है, कौन किसने क्या किया होगा, वो समझ में आ जाता है। तो कहानी यहाँ पर कुछ यूँ है कि कैथरीन नाम की एक हॉलीवुड की स्टार है, उसकी मुँह वाली बेटी है, मतलब उसकी फ्रेंड की बेटी है जो फ्रेंड मर चुकी है, तो उसकी बेटी लीना को वो अपने साथ रख लेती है बचपन से ही। एंड कैथरीन के हस्बैंड का एक बेटा है, मतलब कैथरीन का सौतेला बेटा है जेमी। तो जेमी और लीना जो मतलब एक तरीके से कैथरीन के बच्चे ही थे, लेकिन उन दोनों का अफेयर हो जाता है। तो अब उसकी जो मुँह बोली बेटी थी वो अब बहू हो जाती है। उसके बाद कुछ और हुआ यहाँ पर एंड एक डॉक्टर और है रॉबर्ट, एंड जो जेमी है कैथरीन का जो बेटा था उसका कुछ इशू है, उसको, उसको कुछ दौरे वौरे पड़ते रहते हैं, वो बता नहीं गया कि क्या है। तो डॉक्टर है रॉबर्ट है एंड लीना का रॉबर्ट के साथ कुछ भिड़ जाता है एंड उसके बाद और भी कुछ चीज़ें ज़्यादा बताने जाऊंगा तो समझ में आ जाएगा, तो मैं ज़्यादा बताऊंगा नहीं। तो बस चीज़ें कुछ गड़बड़ हो जाती हैं। कैथरीन यहाँ पर हॉस्पिटल में पड़ी हुई है, कोमा की कोमा में है वो, मतलब लॉक्ड इन कंडीशन यहाँ पर बताई गई है। तो बस ये है कि उसके बाद चीज़ें रिवील होती हैं कि कैसे हुआ, किसने किया, क्यों किया। एंड यहाँ पर जो नर्स है जो देख रेख कर रही है कैथरीन की, उसको डाउट होता है कुछ चीज़ों पर, तो वो सब आप देख पाएंगे। तो रिवील करने से पहले काफ़ी कुछ समझ में आ गया था। बस अंत वाला जो वो वो सीन था, जो जंगल में जो कुछ भी हुआ था, लीना भाग रही थी, वो घोड़े पर थी, वो गाड़ी से आ रहा था, तो वो चीज़ें कुछ नई सी थी, सरप्राइजिंग थी, ट्विस्ट एंड टर्न वहाँ पर थे, तो वो चीज़ अच्छी लगी। लेकिन उसके अलावा लगभग पूरी तरह से प्रेडिक्टेबल है। तो शुरुआत में जो लगभग पचास पचपन मिनट रहे होंगे वहाँ पर राइटिंग मुझे थोड़ी ठंडी और ऐसा लगा कि मूवी में मैंने जो कुछ भी हुआ वो सब मैंने पहले से देखा हुआ है, बट फिर भी अच्छी है, कहीं ना कहीं अच्छी लगता है। मेरा मानना यह है कि कोई भी मूवी कितनी भी ख़राब हो, अगर अंत का आधा घंटा अच्छा है, अगर आपने एक्सपीरियंस उसने अच्छा दिया आपको, तो आपकी जो चीज़ें होती हैं कि मतलब शुरुआत में बोर किया वो आप भूल जाएंगे, आपको वही याद रहेगा जो मूवी ने अंत के आधे घंटे में आपको एक्सपीरियंस करवाया। तो अंत का जो आधा घंटा था काफ़ी अच्छा था, इंटेंस था, थ्रिलिंग था एंड टेंशन होती है, पूरी तरह से जकड़ कर हुक एंड बुक करके रखती है, काफ़ी मजा आता है इस दौरान इस फिल्म को देखने में।
बस ये है कि मतलब शुरुआत में तो मैं ये सोच रहा था कि मतलब मैं क्या ही देख रहा हूँ, कुछ भी उतना खास नहीं लग रहा था, लेकिन फिर चीज़ें अच्छी हुई तो काफ़ी मज़ा आया फिल्म को देखने में। एंड कुछ चीज़ें प्रेडिक्टे प्रेडिक्टेबल ऐसी थी जैसे कि वो जो नर्स कहती है जेमी के बारे में कि तुम अब पेन किलर्स दे रहे हो, एंड वहाँ पर कुछ चीज़ें समझ में आई हैं। उसके बाद जब वो जैसे कि कैथरीन और रॉबर्ट एक साथ आते हैं उसके बर्थडे पर, तो कैथरीन रॉबर्ट को उस डॉक्टर को जिस तरीके से देख रही थी वहाँ पर समझ में आ गया। जब लीना अंत में वहाँ पर वो सब कुछ देख लेती है छुपकर दीवार पर जो कुछ भी चल रहा था उन दोनों का, तो वो कुछ समझ में आ गया, तो वो सरप्राइजिंग नहीं रहा क्योंकि वो समझ में आ गया था। एंड उसी तरह से नदी में जो कुछ भी हुआ था वहाँ पर वो भी कुछ कहीं ना कहीं समझ में आ गया था कि क्या होने वाला है, किस दिशा में जाने वाली है। तो ये चीज़ें कुछ प्रेडिक्टेबल थी, समझ में आ गई थी। एंड उसके अलावा कैरेक्टराइजेशन पर थोड़ा और अच्छे से काम करना चाहिए था कि जैसे कि जेमी को क्या हुआ, उसकी क्या कंडीशन है, क्यों है उसकी जो जो भी हालत है वो क्यों है। एंड रॉबर्ट नाम का जो डॉक्टर है उसके बारे में कुछ खास नहीं पता चला, मतलब कुछ भी पता नहीं चला केवल उसके नाम के अलावा। एंड उसी तरह से कैथरीन का भी है वो थोड़ा बहुत पता चला, लेकिन कैरेक्टर्स पर थोड़ा और ध्यान दिया जा सकता था। लेकिन नेवरदलेस ये चीज़ें इस फिल्म को फास्ट पेस बनाती हैं, तो बोर तो कहीं पे भी नहीं कर पाएगी। शुरुआत में थोड़ी ठंडी फील होती है जैसा कि मैंने कहा, लेकिन बोर नहीं कर पाएंगी, छोड़ने नहीं देंगी आपको इस फिल्म को। शुरुआत में तो मैं ये लग रहा था कि बस टाइम पास फिल्म है, लेकिन अंत आते आते मैं कहूँगा कि ये मस्ट वॉच है, जरूर देखनी चाहिए, बहुत मजा आएगा इस फिल्म को देखने में। बाकी लव मेकिंग सीन्स यहाँ पर कुछ हैं तो आप देख लेना। तो three and half star out of five. And अगर आप पूछें कि दस में से तो सेवन एंड हाफ स्टार काफ़ी अच्छी लगी, स्पेशली क्लाइमैक्स जो मूवी का है जो लगभग आधा घंटा है अंत का, वो काफ़ी अच्छा था, काफ़ी मज़ा आया इस फिल्म को देखने में। तो ये है। बाकी एक्टिंग यार लीना है, कैथरीन है, नाम मुझे नहीं पता, एंड वो जेमी है जो रॉबर्ट है, एंड वो जो इवन नर्स भी है, तो काम लगभग सभी का अच्छा है। बैकग्राउंड स्कोर अच्छा लगता है, सिनेमेटोग्राफी मतलब पूरी मूवी लगभग डार्क है पूरी तरह से, लगभग पूरी तरह से फिल्म डार्क है, अंधेरे के सीन्स है, तो बैकग्राउंड स्कोर अच्छा लगता है, जो सीन्स हैं, जो सिनेमेटोग्राफी वो काफ़ी अच्छी लगती है। एंड उसकी वजह से एक टेंशन बना रहता है, एक थ्रिल बना रहता है, आपकी जो धड़कन है, क्योंकि अंधेरा है, चीज़ें हो रही हैं जिस तरीके से हो रही हैं, तो वो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा टेंस करेगी। तो ये चीज़ें three and half star out of five देखी है, लिख के बताना, नहीं देखी तो जरूर देखें, hindi में अवेलेबल है। एंड आपको कैसी लगी जरूर बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you. And जैसा कि मैंने कहा बीजीएम बहुत अच्छा लगता है सुनने में, जो सीन को और ज़्यादा इफेक्टिव बनाता है, तो मतलब मैं कहूँगा कि मूवी ने एक तरीके से फाड़ कर रख दिया, स्पेशली क्लाइमैक्स में। तो ये है, thank you, लिख के बताना। ओके, टाटा।